युए दियादेव स्वागत है आपके अपने चैनल और टेक्निकल फैमली पर तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं किसी भी बोर्वेल का जो पानी होता है वो कभी कभार भगता है वो आपको जानकारी में होता है फिर भी आपको समझ नहीं पाते हैं थोड़ा कुछ आजी अगर वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक जरूर दे दीजेगा इससे मेरे को जो है काफी मोटिवेशन मिल जाता है आप लोगों को कोई नई जानकारी देने के लिए और चैनल पर अगर आप नए है तो सब्सक्राइब कर लीजेगा ठीक है दोस्तों तो देखे पहली बात जब आपके बोर्वेल का पानी कहीं भग रहा होता है तो मोटर अगर चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है अगर किस दोनों कंडिशन पर पानी भगता है तो एक आवाज सुनाई देगा जो अभी मैं थोड़ी देर में जो है वीडियो सुरू हो जाते हैं यह देखिया आवाज सुन लीजिए थोड़ा सा करें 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 हां तो दोस्तों आपने आवाज सुन लिया है और अगर आपके पॉर्वेल से भी उस टाइप के आवाज आ रहे हैं तो यह वीडियो आप ही के लिए है इसका जो सॉल्यूसन है वो हम करेंगे इस टाइप से जो आवाज होता है वो पानी उपर से नीचे जाके नीचे जो आ उससे नीचे जैसे ड्रेलिंग हो जाती है उसके यह दरार मिल जाते हैं तो जब आप मोटर चालू कर रहे होगे तो जब मोटर चल रहा होगा उस दाइप के आवाज आपको सुनने को मिलेंगे जो आपने सुना आभी पहले वीडियो पर तो तो मोटर अगर चल रहा है, तो इसका मतलब आपका पानी कम भग रहा है, मोटर चलने के दवरान अगर ऐसा हो रहा है, तो कुछ देर में मतलब धीरे-धीरे पानी आपका जो लेबल है, जहां आपको पानी मिला है, वहां से उपर उठ जाता है, मतलब पानी थोड़ा भग रह और अगर मोटर नहीं चल रहा है, मोटर बंध है, उस इस्थिती में भी आवाज हो रहा है, तो पानी ज्यादा मात्रा में भग रहा है, तो उसको रोकने के लिए हम क्या करेंगे, आप सभी अउगत होंगे, ये मुरुम से, मुरुम हो गए, गिट्टी हो गए, और दो मट मीट्टी है, और कहीं कहीं उसको जो है, नगड़ा मीट्टी भी कहती है, किसी एरिया में, हमारे झचातिस गण में उसको नगड़ा मिट्टी के नाम से जानते हैं, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, उस आउप जैसे आवाजा आते है, आपके वोरुम से, तो पंप और आपको गिट्टी डाल सकते हैं पहले उसमें उसके बाद अगर आपके पास गिट्टी ओएुलेबल नहीं है तो मूरं डाल सकते हैं क्योंकि मूरं काफी मातरा में मिट्टी भी मोजूद होता है तो जो रोडोड पे डालते हैं वाला मुरूम मुरूम ख़दान पे ही हूँ समझी आप पीछे देख सकते हैं वहाँ खोडायोगर हुआ है तो उस टाइप के जो मुरूम होते हैं उसको डाल देंगे नीचे जाके बैठ जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, दो मट मिट्टी को बारिक कर लेना है, उसके बाद उसको डाल देना है, वो जाके नीचे बैठ जाएगा और वहाँ से जो आपका पानी है भगना बंद हो जाएगा, जब तक जो आवाज बंद नहीं हो जाता है, तब तक आपको डालना है, त तो आवाज जैसे ही बंद हो जाता है उसके पाद आपको डालना बंद कर देना है और मोटर को थोड़ा सा उपर रखना है जैसे जहां आपका जो जितनी गहराई है उससे लगभग जैसे आवाज बंद हुआ तो कम से कम उससे 15-20 फीट जो है मोटर उपर होना चाहिए क्या है मोटर चलेगा वहां से पानी का खीचाओ बनेगा तो वो मिट्टी आपका घूल के बाहर आ सकता है इससे आपको दो नुकसान होंगे एक तो पानी जो है गंदा आएगा और दूसरा ये हो सकता है कि आपका जो पानी है वो जो मिट्टी है वो पूरा अगर घूल के निकल ज सकता है कभी कभार जो है लगता है वह पारे में पानी है परयावत creativity हमें खिदाई के अपिते के पर पांई दीक्ता लेकिन वह पंप लगाते हैं तो पैनी का पता नहीं लगता है तो उस कंडिसंद के लिए आप यह उपाय कर सकते हैं अगर आपके बोर्वेल से आवाज आ रहा है इस वीडियो की तरह तो ठीक है दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर दे दिजेगा और कोई भी आपकी जो क्वेरी हो वीडियो से समंदित तो वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं ठीक है दोस्तों जैहिन ध्यान रखेगा अपना और अपने परिवार का